जय माँ लक्ष्मी। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। जानते हैं क्या कहती हैं आपकी राशियां, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के सुविचार के साथ। यदि अवसर का लाभ नहीं उठाया जाए तो योग्यता का कोई मोल नहीं रह जाता। जिंदगी में सबसे ज्यादा खुश वही रहता है जो कम साधनों में भी खुश रहता है। Aaj Ka Panchang 3 फरवरी 2024, दिन शनिवार, माघ मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि शाम पाँच बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत नौमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। विशाखा नामक नक्षत्र सुबह सात बजकर बीस मिनट तक रहेगा। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ बजकर पचपन मिनट से ग्यारह बजकर अठारह मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर उन्नीस मिनट से एक बजकर तीन मिनट तक रहेगा। आज का ब्रह्म मुहूर्त सुबह पाँच बजकर तैंतीस मिनट से छह बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा तुला राशि पर रात्रि एक बजकर चार मिनट तक रहेंगे। इसके उपरांत वृश्चिक राशि पर संचार करेंगे और आज सूर्य मकर राशि पर रहेंगे। दोस्तों, आज आपका दिन कैसा रहेगा? दिन शनिवार। इस समय अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दें। अचानक मिले धन या अप्रत्याशित लाभ को सोच समझकर निवेश करें। दोस्तों, छोटी-छोटी खुशियों को नजरअंदाज ना करें क्योंकि ये आपको एक बड़ा लाभ दे सकती हैं। ये समय अभी आपके सामने आए अतीत के किसी मुद्दे को हल करने के लिए संघर्षों से निपटने का है। आज के दिन आप अपने सभी विचारशील कार्य पूरा करेंगे। इसी कारण आप अपने सहकर्मियों का ध्यान आकर्षित करेंगे। आपका भविष्य बहुत रोशन है। अवसर और भाग्य दोनों आपकी ही तरफ हैं। परिश्रम करें और विजय हासिल करें। बड़े सपने देखिए। बड़े सपने देखने वालों की सभी सपने हमेशा पूर्ण होते हैं। आप पुराने विचारों को छोड़कर नए विचारों को अपना रहे हैं। आज कुछ अलग ना सोचे, इसका प्रभाव औरों पर अच्छा नहीं पड़ेगा। कोई भी काम करने से पहले मूल्यांकन दोबारा कर लें कि आप वास्तव में चाहते क्या हैं। घरेलू जरूरतों को पूरा करने के लिए नया वाहन और दूसरी चीजें खरीदने हेतु समय उपयुक्त है। आपका दानशीलता का व्यवहार आपके लिए छुपे हुए जो आश्चर्यचकित हैं, वह आप लोगों को चीजें जल्द ही मिलने लग जाएंगी और धन लाभ की भी प्राप्ति के योग आपकी राशि में बन रहे हैं। जितना जल्दी हो सके आलस के बंधन से दूर हो जाएं, अन्यथा आपके करियर पर बुरा असर पड़ सकता है। आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब है तो आप उनकी सेवा करें, जिससे आपके जीवन साथी जल्दी से स्वस्थ हो सकें। आपकी सेहत की बात करें तो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होने के कारण आप सर्दी जुकाम और खांसी इत्यादि मौसमी बीमारियों का शिकार हो सकते हैं।
आज आप अपने ससुराल पक्ष में हालचाल लेते रहें। आपको कोई शोक समाचार की प्राप्ति हो सकती है, जिससे आपका मन बहुत अधिक व्याकुल हो सकता है। जीवन स्तर भी ऊंचा होगा। किसी बात को लेकर थोड़ा सा भी तनाव हो सकता है, जिससे मन परेशान हो सकता है। युवा जातकों की बात करें तो युवा जातक अपने जीवन में सफल होने के लिए बहुत अधिक मेहनत करेंगे, तभी उन्हें उन्नति मिल सकती है। सेहत की बात करें तो आज अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। आपको यदि पेट से संबंधित कोई समस्या है तो आप उसके लिए ताज़ा भोजन करें और पौष्टिक भोजन करें। बासी खाना खाने से परहेज करें। आज आपकी पुरानी बीमारी फिर से उभर सकती है, जिसके कारण आप फिर से परेशानी में आ सकते हैं। अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। आज का दिन ठीक ठाक रहेगा। नौकरी करने वाले जातकों की यदि बात करें तो आज आप अपने दफ्तर में बेकार के गुस्से से और किसी भी प्रकार के वाद विवाद से दूर रहें, अन्यथा आपके अधिकारी आपको डांट सकते हैं। व्यापार करने वाले जातकों की यदि बात करें तो आप अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए अपने मित्रों की मदद ले सकते हैं, जिससे आपकी आय में वृद्धि होती नजर आएगी, जीवन स्तर ऊंचा होगा। किसी बात को लेकर थोड़ा सा तनाव हो सकता है, जिससे आपका मन परेशान हो सकता है। युवा जातकों की बात करें तो युवा जातक अपने जीवन में सफल होने के लिए बहुत अधिक मेहनत करें, तभी उन्हें उन्नति मिल सकती है। सेहत की यदि बात करें तो आज आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। आपको यदि पेट से संबंधित कोई भी समस्या है तो उसके लिए ताज़ा भोजन करें और पौष्टिक भोजन करें। बासी खाना खाने से परहेज करें। आज आपकी पुरानी बीमारी फिर से उभर सकती है, जिस कारण आप परेशानी में आ सकते हैं। आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। नौकरी पेशा, कारोबारी और व्यापारियों के लिए ये दिन काफी अच्छा रहेगा। काम धंधे के समय व्यापार में तेजी की स्थिति रहेगी और नए उद्यमों में प्रवेश की संभावना भी बन रही है। दोस्तों, नए आधारित कार्यों के व्यापारी अच्छा कारोबार करती हुई नजर आएगी और अच्छा मुनाफा वसूली की स्थिति बन रही है। सेल्स मार्केटिंग से जुड़े हुए जातकों पर मंथली टारगेट पूरा करने का दबाव रहेगा, जिसकी वजह से भागदौड़ कर सकते हैं। आपके राशि की नौकरी करने वाले जातकों को आज अधिकारियों की वजह से कामकाज में परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। पारिवारिक जीवन की यदि बात करें तो दिन अच्छा रहेगा। पति पत्नी के मध्य अच्छा तालमेल रहेगा और दोनों एक दूसरे की परवाह करेंगे। किसी प्रियजन के साथ घूमने फिरने के लिए छुट्टियों के मूड में रहेंगे। पारिवारिक संबंधों की बेहतरीन के लिए कार्य करेंगे और भाई बहन आज समृद्ध होंगे। सायकाल का समय दोस्तों, जीवन साथी के साथ में किसी वैवाहिक समारोह में शामिल होने का मौका मिलेगा। आज का दिन आपके लिए लेन देन के मामलों में सावधान रहने के लिए रहेगा। आप किसी काम में और उसके नीति नियमों पर पूरा ध्यान दीजिए। आपके आवश्यक काम गति पकड़ सकते हैं। आपको विपक्षियों से सावधान रहने की आवश्यकता है। व्यवसाय से जुड़े हुए लोगों को कोई खुशखबरी मिलने को मिल सकती है। राजनीति में कार्यरत लोगों को अपने शत्रुओं से सावधान रहने की सलाह दी जाती है। आपकी तरक्की के मार्ग में आ रही बाधाएं दूर होंगी। माता पिता के आशीर्वाद से आप संतान के लिए किसी छोटे मोटे काम की शुरुआत कर सकते हैं।
विश्वास कीजिए कि खुद पर यकीन ही बहादुरी की असली परख होती है, क्योंकि इसी के बल पर आप लंबे वक्त से चली आ रही बीमारी से निजात पा सकते हैं। आपका पैसा तभी आपके काम आएगा जब आप उसको संचित करेंगे, ये बात भली भांति जान लें, नहीं तो आने वाले समय में पछताना पड़ेगा। अपने व्यक्तिगत जीवन से थोड़ा सा समय निकाल कर दान पुण्य के कामों में कुछ समय लगाएं, इससे आपको मानसिक शांति मिलेगी, लेकिन इसके लिए अपनी निजी जिंदगी को दरकिनार ना करें। आपको दोनों पर ही इस बराबर ध्यान देने की आवश्यकता है। शाम ढलते ढलते कोई आकस्मिक रोमानी झुकाव आपके दिलो दिमाग पर छा सकता है। बिना गहराई से समझे बुझे किसी व्यवसायिक कारोबार में दस्तावेज ना करें। अपने जिगरी यारों के साथ में आज आप खाली समय का आनंद लेने का विचार बना सकते हैं। यह दिन शादीशुदा जिंदगी के सबसे खास दिनों में से एक गिना जाएगा। इस समय किसी खास रिश्ते का अंत आवश्यक है। इस नए दौर का मजा लेने के लिए तैयार रहें। दोस्तों, काम में आप खुद का और अपनी सफलता का मजा ले रहे हैं। अपनी रचनात्मकता में व्यस्त रहने से आप अपने आप को पुरस्कृत करेंगे। कानूनी परेशानियों से छुटकारा पाने का काफी अच्छा समय आपके लिए है। जीवन के हर तरह के संघर्ष से आप लोगों को मुक्ति मिलेगी।